क्या बिना सिर के 18 महीने जीवित रहना संभव है? आप कहेंगे बिल्कुल नहीं, लेकिन यह संभव हुआ Mike के केस में। आइए जानते हैं इस रोमांचकारी कहानी के विषय में। लॉयड ऑल्सन और उनकी पत्नी क्लारा यूनाइटेड स्टेट्स के कोलोराडो स्टेट में फ़ार्मिंग का काम करते थे और उनके परिवार की प्रोटीन की ज़रूरत को पूरा करने के लिए उन्होंने एक चिकन फार्म बनाया हुआ था। सब कुछ सामान्य चल रहा था, लेकिन 10 सितंबर 1945 की शाम को कुछ ऐसा हुआ कि सारी दुनिया की आँखें खुली की खुली रह गई। दरअसल उस दिन लॉयड के सास ससुर उसके घर पर आए हुए थे। उसने सोचा कि सास ससुर की पार्टी कराई जाए और वह अपने फार्म से पाँच महीने के एक चिकन Mike को पकड़ता है और उसकी गर्दन काट देता है। पर यह क्या? Mike मरता नहीं है और दूर भाग जाता है। आश्चर्यजनक रूप से Mike के कटे हुए हिस्से पर क्लॉटिंग हो गई थी और खून बहना बंद हो चुका था। Mike एक नर वायंडोट चिकन था और अब वह मरने से इनकार कर चुका था। लॉयड ऑल्सन ने किसी प्रकार उसको पकड़ा और फिर पॉर्च पर एक बॉक्स में रख दिया। अगली सुबह जब वह उठा तो उसके आश्चर्य का ठिकाना नहीं रहा, क्योंकि Mike अभी भी जीवित था। अब Mike इसी तरह अगले 18 महीने और जीवित रहने वाला था। आप यह अवश्य जानना चाहेंगे कि यह करिश्मा हुआ कैसे। एक्चुअली जब उसकी गर्दन को काटा गया तो जेगुलर वेन्स नहीं कट पाई थी। जेगुलर वेन्स हमारी गर्दन में नसों का एक समूह होता है, जो कि हमारे मस्तिष्क, चेहरे और गर्दन से अशुद्ध रक्त को हमारे हार्ट तक लेकर जाती है। इस प्रकार उसका सर्कुलेटरी सिस्टम ठीक से काम कर रहा था। वह ठीक से सांस भी लेता रहा और वॉक भी करता रहा। डॉक्टर स्मल्डर्स कहते हैं कि एक मनुष्य के लिए उसका सिर धड़ से अलग हो जाने का अर्थ होता है, उसके ब्रेन का टोटल लॉस हो जाना। लेकिन चिकन के केस में यह थोड़ा अलग होता है। वो बताते हैं कि चिकन का छोटा सा ब्रेन उसकी आँखों के पीछे स्कल के पृष्ठ भाग में कंसंट्रेटेड होता है। Mike की क्लिनिकल रिपोर्ट्स इंडिकेट कर रही थी कि उसकी चोंच, चेहरा, आँखें और कान शरीर से अलग हो चुके थे, लेकिन उसके ब्रेन का 80 परसेंट भाग सही सलामत था, जो कि Mike के हार्ट रेट, ब्रीदिंग, हंगर और डाइजेशन को रेगुलेट कर रहा था। लेकिन जीवित रहने के लिए इतना ही पर्याप्त नहीं था। इसके लिए Mike को न्यूट्रिशन की भी ज़रूरत थी। लॉयड ने डॉक्टर से परामर्श किया और उसे सिरिंज से पोषक तत्व दिए जाने लगे। Mike के न्यूट्रिशन और उपचार पर उस समय लॉयड को प्रतिदिन 45 डॉलर का खर्च करना पड़ता था। अब लॉयड और उसकी पत्नी क्लारा ने तय किया कि Mike को पूरे America में घुमाकर उसकी स्टोरी को लोगों तक पहुँचाया जाए। इस प्रकार लॉयड और क्लारा अगले 18 महीने तक Mike को America के अलग अलग शहरों में लेकर जाते थे।
और लोगों को इस मिरेकल के बारे में बताते हैं। इस दौरान वे अपने रूस्टर को विभिन्न मेलों में, कार्निवल में तथा अन्य पब्लिक इवेंट्स में एग्जिबिट करते हैं। यह सब चल ही रहा था और लॉयड ऑल्सन इससे पैसे भी कमा रहा था कि 17 मार्च 1947 की रात आती है, जब लॉयड ऑल्सन और उसकी पत्नी क्लारा फीनिक्स एरिजोना के टूर पर होते हैं और अपने होटल रूम में विश्राम कर रहे होते हैं। तभी उन्हें Mike की आवाज़ सुनाई देती है। वे उसकी तरफ़ जाते हैं और देखते हैं कि Mike के गले में म्यूकस चोक कर गया है। वे तुरंत सिरिंज ढूँढने लगते हैं, लेकिन शायद वे उसको वहीं भूल आए हैं जहाँ आज उन्होंने Mike को डिस्प्ले किया था। Mike के गले से म्यूकस निकालने का कोई साधन न होने के कारण वे बेबस होकर Mike का दम घुटते हुए देखते रहते हैं। चूँकि लॉयड ऑल्सन Mike को सभी जगह लेकर डिस्प्ले करता था तो ऐसे में लोगों की मिली जुली प्रतिक्रियाएँ भी उसे मिलती थी। कोई ऑल्सन की तुलना जर्मन नाजीज से करता तो कोई लिखता कि वह उसे Mike की एक टांग खाने को दे दे और वह उसको Mike के लिए लकड़ी की एक टांग देगा। हालाँकि Mike की इस हतप्रभ कर देने वाली कहानी को आज सतहत्तर वर्ष पूरे हो चुके हैं, लेकिन कोलोराडो के फ्रूटा शहर के लोग आज भी इसको भूले नहीं हैं। Mike की याद में आज भी प्रतिवर्ष मई के तीसरे वीकेंड को फ्रूटा में Mike the headless chicken day के रूप में मनाते हैं। यह दिन Mike the headless chicken festival का एक पार्ट होता है। इस फेस्टिवल में कई प्रकार के इवेंट्स होते हैं, जैसे कि आँख बंद करके पाँच किलोमीटर की race, car show, food and merchandise vendors, family games, wing and peep eating contest, live music और पैनकेक ब्रेकफास्ट। इस फेस्टिवल को अटेंड करना सबके लिए फ्री होता है तथा इसका आयोजन सिटी ऑफ़ फ्रूटा एवं क्रेडिट यूनियन ऑफ़ कोलोराडो के द्वारा किया जाता है। इसका पूरा शेड्यूल आपको इनकी वेबसाइट पर मिल जाएगा। जल्दी मिलते हैं आपको एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड।